The Lord of the Rings की जब बात होती है तो सबसे पहले दिमाग में ख्याल आता है हॉबिट्स का। हम मिलते हैं बिल्बो से। बिल्बो के ज़रिए ही हमने the one जिस रिंग को कहा जाता है उसकी झलकियाँ पाई थी और हमें पता चला था कि वो रिंग कितनी पावरफुल है। लेकिन जब हम इस जर्नी पर आगे बढ़ते हैं बिल्बो के साथ साथ और उसके कज़न फ्रोडो से मिलते हैं, तब हमें पता चलता है कि भाई और भी रिंग्स हैं इस दुनिया में और इन सारी रिंग्स की अलग अलग पावर्स हैं और अलग अलग मकसद से इन रिंग्स को बनाया गया था। तो जो the rings of power की कहानी है, यानी कि जो शो अमेज़ॉन प्राइम पर आने वाला है, उसकी कहानी शायद इन्हीं रिंग्स के आसपास घूमेगी। सिर्फ the one ring जो है वो इम्पॉर्टेंट नहीं होगी। तो सोच रही हूँ कि उन्हीं रिंग्स के बारे में आपको थोड़ा सा बता देती हूँ। एक्चुअली JRR. Tolkien, जिन्होंने ये दुनिया बसाई है the middle अर्थ की और इसके बारे में लिखा है, उनके हिसाब से 20 ऐसी रिंग्स हैं जो अलग अलग पावर्स लिए हुए होती हैं, मगर उसके अलावा और भी रिंग्स हैं। इस बारे में हमें कैसे पता चलता है कि भाई इतनी सारी जादुई रिंग्स मिडल अर्थ की दुनिया में घूम रही हैं? एक्चुअली जो पहली किताब है फेलोशिप ऑफ the ring, उसमें गैंडाल्फ और फ्रोडो के बीच बातचीत होती है, बल्कि एक पोएम भी होती है जिसके अंदर इन रिंग्स का जिक्र किया गया है। हमें पता चलता है कि जिस तरह से हैरी पॉटर की दुनिया का सबसे बड़ा विलन वोल्डेमॉर्ट है, उसी तरह से लॉर्ड ऑफ the rings का जो सबसे बड़ा ख़तरनाक विलन है, जो बॉस है जिससे हमारा हीरो लड़ता है, वो है सौरन। तो सौरन ने ही the one जो रिंग है उसे बनाया था, बल्कि बनवाया था एल्व्स की मदद से। और उसके अलावा उसने 9 और रिंग्स बनवाई थी जो इंसानों के को कंट्रोल करने के मकसद से थी। उसके अलावा ड्वार्फ्स के लिए भी अलग अलग रिंग्स बनाई गई थी। तो एल्व्स के साथ मिलकर उसने इन रिंग्स को रचा और फिर दुनिया के अलग अलग हिस्सों में ये रिंग्स पहुंच गई। तो ये जो शो है वो इन्हीं रिंग्स के आसपास घूमेगा और हमें अलग अलग दुनियाओं में शायद लेकर जाए, हमें पता चले कि इन रिंग्स के बनने के पीछे का मकसद क्या था और ये क्या क्या अचीव कर सकती हैं। इन रिंग्स को पहनने से इंसान को काफ़ी ज़्यादा ताकत तो मिलती है, वो इनविजिबल तो हो जाता है, लेकिन धीरे धीरे वो ख़त्म होने लगता है और एक वक्त ऐसा भी आता है जब वो हमेशा के लिए गायब हो जाता है और किसी को भी दिखाई नहीं देता। सौरन ने सोचा था कि ड्वार्फ्स के लिए जो रिंग्स उसने बनवाई हैं उससे उनको कंट्रोल करना आसान होगा, मगर ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ा। ड्वार्फ्स ने अपनी रिंग्स का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेजर इकट्ठा करने के लिए किया, क्योंकि इन रिंग्स ने ड्वार्फ्स के दिल के अंदर जो लालच है उसे बढ़ा दिया और वो सिर्फ सोने जवाहरात, हीरे मोती ये जमा करने में लग गए। तो धीरे धीरे ये जो रिंग्स हैं वो सौरन के कंट्रोल से बाहर हो रही थी। तो उसने इन में से 3 रिंग्स को रिकवर कर लिया और जो बाकी 4 रिंग्स थी ड्वार्फ्स की उन्हें ड्रैगन्स ने ख़त्म कर दिया।
अब आते हैं एल्वन रिंग्स की तरफ, जो 3 हैं तादाद में। इन रिंग्स को सौरन के बिना ही बनाया गया था, तो सौरन ने कभी इन रिंग्स को छुआ भी नहीं है। ये जो 3 रिंग्स हैं ये काफ़ी प्योर हैं और बहुत ज़्यादा मैजिकल हैं। तो माना ये जाता है कि ये रिंग्स अलग अलग एल्व्स के हाथों में आई और आगे चलकर गैंडाल्फ के भी पास ये रिंग थी। और हमने लॉर्ड ऑफ the rings में कुछ कैरेक्टर्स को देखा है जिनके पास अलग अलग एल्वन रिंग्स हैं। इनमें से एक रिंग को गैलाड्रियल गार्ड करती है, एक को एलरॉन्ड, और एक रिंग हमने गैंडाल्फ के पास देखी थी जिसे the ring of fire भी कहा जाता है। अब आते हैं लॉर्ड ऑफ the rings की सबसे इम्पॉर्टेंट रिंग पर, जिसे the one कहा जाता है, और इसी रिंग से कहानी शुरू हुई थी लॉर्ड ऑफ the rings की। माना जाता है कि इस रिंग के अंदर सौरन ने अपनी ताकतें खुद इंस्टिल की थी, तो अगर आपके पास ये रिंग है तो आप बाकी सारी रिंग्स को भी रूल कर सकते हैं और उनको अपने कंट्रोल में रख सकते हैं। जिसके पास भी ये अंगूठी होती है, अगर वो इसे पहनता है तो गायब हो जाता है, लेकिन इसके अलावा अगर वो इस रिंग को अपने पास रखता है तो उसकी ज़िंदगी बढ़ती है, उसकी उम्र बढ़ती चली जाती है। तो बिल्बो से भी हम जब मिलते हैं उसकी उम्र 100 से ज़्यादा होती है और वो फिर भी उसकी जो हेल्थ है वो ठीक ठाक होती है। वैसा ही फ्रोडो के बारे में भी कहा जाता है कि वो कैरेक्टर भी जब रिंग को अपने पास रखता है तो अवॉइड करता है उसे पहनना, क्योंकि वो नहीं चाहता कि उस रिंग्स की जो पावर्स हैं वो उस पर किसी भी तरह का असर करें। वो हमेशा के लिए जीने में भी इंटरेस्टेड नहीं होता है। ऑब्वियसली इसीलिए वो कहानी का हीरो था। अभी the rings of power में कहानी के जो हीरोज़ हैं वो किस तरह से रिएक्ट करेंगे, वो कितने प्योर होंगे या कितने ईविल होंगे, वो हमें आगे पता चलेगा। तो ड्वार्फ्स के पास जब रिंग्स आई तो वो इतने स्टबर्न थे, इतने अक्खड़ थे कि रिंग्स उन्हें इनविजिबल नहीं कर सकी। इंसानों के पास जब ये रिंग्स आई तो हमने उनका खौफनाक रूप देखा, क्योंकि उनके मन का जो लालच है, जो ईर्ष्या है, ये सारी जो फीलिंग्स हैं नेगेटिव वाली, ये काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई और उन फीलिंग्स ने इंसानों को अपने कंट्रोल में करके रखा। जब भी रिंग उस इंसान के पास थी तो ये एम्पलीफाई हो गई सारी नेगेटिव थिंग्स। लेकिन जो एल्व्स थे उनके पास जब ये रिंग्स आई तो उन्होंने इनका इस्तेमाल किया अपने आसपास के एनवायरनमेंट को चेंज करने में, लेकिन एल्व्स इन अंगूठियों से इनविजिबल नहीं हुए। सौरन ने जब इन रिंग्स को बनवाकर अलग अलग स्पीशीज़ में बांटा तो उसका मकसद था कि वो the one ring यानी जो सबसे पावरफुल रिंग है उसे अपने पास रखेगा और फिर उसकी मदद से बाकी सारी जो रिंग्स हैं उन्हें कंट्रोल में करेगा, सारी स्पीशीज़ उसके कंट्रोल में रहेंगी और वो फिज़िकली भले ही अपने दुश्मनों के पास ना हो लेकिन उनके माइंड को कंट्रोल कर पाएगा इन रिंग्स की मदद से। सौरन का मकसद साफ था, वो पूरी दुनिया पर फतेह करना चाहता था, तो उसने अलग अलग रिंग्स बनवाकर इस दुनिया के अलग अलग स्पीशीज़ के बीच बांट दी। उसे लगा कि जो सबसे पावरफुल रिंग है जब वो उसके पास रहेगी तो बाकी सारी रिंग्स के जो लॉर्ड्स हैं वो भी उसके कंट्रोल में रहेंगे और वो भले ही अपने एनिमीज़ के पास नहीं है, उनसे दूर है, मगर उनके दिमाग को अपने कंट्रोल में कर सकेगा। तो अब पता नहीं कि the rings of power में कहानी किस तरह से जाएगी और इन रिंग्स को हमें किस तरह से दिखाया जाएगा, इंट्रोड्यूस किया जाएगा, बट जैसा भी होगा I hope काफ़ी इंटरेस्टिंग हो। आप मेरे साथ बने रहिए, इस चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और अगर दिमाग में कुछ सवाल हैं तो वो भी पूछते रहिए। अगर the rings of power के और भी वीडियोस के आइडियाज़ हैं आपके पास तो वो भी बता सकते हैं। मैं कोशिश करूँगी कि उन पर वीडियोज़ बनाऊँ। बाय।